हाई अब्रिवान येस बहुत बाहर ऐसा होता है जब हमें एकदम से ऐसे ब्लॉटेंग फील होती है और हमें लगता है कि डीटॉक्स करने की जरूरत है बाट जैसे की स्पा ओपर नहीं है और हम बाहर नहीं जाना चाहते तो हम ऐसा क्या कर सकते हैं कि हम घर रहकर अपनी बॉ करने के लिए ये तॉक्स क्लीन कैप्स्यूल्स आयो शांती रेंच का जो की ऐरुवेदिक बेस्ट है इसको मैं जरूर लेती हूं इसके दो कैप्सूल रात को गुंगुने पानी के साथ लेने से मेरे को सुभा बहुत अच्छा फील होता है मैं एकदम से अच्छे से निकल गए बट अगर मैं कुछ एक्स्टरनल चाहती हूं और जब मझे लगता है बहुत जादा टॉक्सिंज तो मेरे पस क्या हल है मेरे पास है ये डी टॉक्स पाच्छ जो कि आज मैं आप लोगों साथ आज़र रव्यों शेयर करोंगी इस बॉक्स के अंदर ये निकला मै मैंने इसके बार में बहुत सुना था बट अब आप डिसाइड़ फाइनली तो ट्राइड इस इसके अंदर काफे सारी शीब्स हैं जो कि एडेसिफ टेप का काम करती हैं तो मैं आपको दिखाना चाहूंगी कि इसको यूस कैसे करते हैं और बिलकुल जैनुवेनली मैं इसक इसके अंदर है ये साशेज जो की एक बार में इस्तमाल होगा और मैं ओरनाइट लगाऊओंगी कैप्सिल खाने वाली हूं और मैं ये साशेट लगाने वाली होगा इसको लगाना कैसे है जैसे कि मैं देख सकती हूं इसके आगे लिखा हुआ है डीटॉक्स फुट पाच औ इस गोल्डन साइड में मैं लगाऊंगी यह एडेसिव टेप और इसको उतारना है इस तरीके से मैंने यह रिमोफ किया इधर स्टिक कान है यानि कि इसको मैं ऐसे लगाऊंगी विल्कुल आप यह देख सकते हैं और इसकी दोनों साइड मैं रिमोफ कर रही हूं क्योंकि मुझे उसे पैर के नीके लगाना है और सेम यह इसको भी मैंसी कर लेती हूं इस साइड से रिमोफ और इसके अंदर लगा रही हूं मैं यह फूट पैच और दूसरी साइड से मैं उसका स्टिकर भी रिमोफ कर रही तो मैं आपको दिखाती हूँ मैंने कैसे लगाया पैर के तले में मैंने इसको अपलाई कर लिया दोनों तरफ से स्टिकर मैंने हटा दिया है और ऐसे ही दूसरे पैर की साइड पे भी मैं लगाने जा रही हूँ और वो भी आप लोगों के सामने बिलकुल जनुविन रिव्यू मैं कल इसका वीडियो बनाऊंगी मौनिंग में जब इसको रिमूफ करूंगी और मैं जरूर दिखाऊंगी कि येस मैंने पूरा पैर के तले में लगा लिया है दोनों पैर के तले में तो येस मैं सुबा आपको जरूर देखाऊंगी कि मेर को कैसा मैसूस हुआ और ये किस तरीके से डीटॉक्स करता है अब करते हैं कल सुबा का गुनाइज येस गाइज मैने टॉक्सिकली में गाया था ता वाल अचास ब्रेश होई अग्या बॉवम्हाँ इस विर प्रेश होई और दॉवम्हाँ थे पाच्छ तो लेट्स क्या निकलता है ओ, this is insane I mean, yes, just see This turns to black Like, it's all the gel-gel These all are toxins that are converted into my face मेरे पेर के अंदर से निकले है मेरी बॉडी में से यानि कि externally भी this is possible हाँ जायदा नहीं है क्योंकि मैं toxically regular खा रही हूँ अगर आपने कभी कुछ नहीं किया और आप यह यूज करते हैं तो I guess shocking रहेगा result यहां पर भी yes it's easy to remove और मैं इसी से सारा clean भी कर रहे हूं सारा oil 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 हो गया है सारा oil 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 just see yes so I advise अगर आप अपनी body के toxins remove करना remove करना चाहते हैं तो यही है मेरे expression पे मच जाएगे का मैं picture ले रही थी but this is really you know तो मैं 100% you know agree करते हूं कि अगर आप चाहते हैं इस तरीके सापनी body को clean करना detox करना बहुत ज़रूरी है आप green tea green coffee भी ले सकते हैं tox clean capsule ले सकते हैं सापने foot patches detoxification is most important so just go for it yes I'm here for something very special and that is these foot patches yes यह तो wonder कर रहे हैं मतलब मैं सोच भी नहीं सकती थी कुछ प्रक इसना अच्छे से body को detoxify कर सकता है और externally कुछ खाना नहीं पीना नहीं इसको सिर्फ एक पैच को निकालो अपने पेर के तले में लागा लो paste कर दो and see the wonders it's amazing पूरा का पूरा जेल रात में लगाके सोगे सुबह एकदम से ब्लाक जेल डीटॉक्स कर देगा आपकी बॉड़ी yes go for it this is the most important product I have tried I am very satisfied और वही चीज मैं आपसे शेर कर रहे हूं this is try tested go for it